ओम शांति। 9 फरवरी 2022 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पॉइंट्स। बाबा ने कहा, तुम हो खुदाई खिदमतगार, अभी भारत को पवित्र बनाने की सर्विस कर रहे हो। जो बच्चे सर्विस करते हैं उनकी ही फिर पूजा होती है। तुम बाप की श्रीमत पर चलते हो, तब तो श्रीमद् भगवत गीता गाई हुई है। तुम्हें एक बाप से ही प्रीत रखनी है। ऊंचे ते ऊंची मत है ही भगवान की। फिर बाबा ने कहा, पवित्र रहना तो बहुत अच्छा है। तुम बच्चे इस अंतिम जन्म में पवित्र बनो तो यह भी पवित्र दुनिया की स्थापना में मदद होगी। मुख्य विकार है अशुद्ध अहंकार, देह अभिमान। अब तुम्हें देह से मोह निकाल आत्म अभिमानी बनना है। अपने को आत्मा समझ शिव बाबा को याद करते रहो, क्योंकि अब सुप्रीम बाप के पास जाना है। यह है तुम आत्माओं की सच्ची सच्ची रूहानी यात्रा। आत्माएं सब एक जैसी हैं, लेकिन पार्ट सबका अपना अपना है, जो कभी एंड नहीं हो सकता। बाप भी अपना पार्ट एक्यूरेट टाइम पर बजाने आते हैं और सबको सुखी बनाते हैं। अभी ब्रह्मा मुख द्वारा तुम ब्राह्मण बच्चों का जन्म हुआ है, तो तुमको कितना नशा और खुशी होनी चाहिए। लास्ट में बाबा ने कहा, अभी तुम अव्यभिचारी बनो, एक से ही सुनो और एक को ही याद करो। दिल से निकलना चाहिए, बाबा आप तो बड़ी कमाल करते हो, कैसा मीठा ज्ञान सुनाते हो, और किसी की ताकत नहीं जो यह नॉलेज दे सके। और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार, मीठे बच्चे, सब दुखियों को सुखी बनाना यह एक बाप का ही फर्ज है। वही सर्व का सदगति दाता है। प्रश्न, बाप अपने बच्चों को चढ़ती कला में जाने की कौन सी युक्ति सुनाते हैं? उत्तर, बाबा कहते, मीठे बच्चे, मैं जो सुनाता हूँ तुम उसे ही सुनो, बाकी जो कुछ सुना है उसे भूल जाओ, क्योंकि उससे तुम नीचे उतरते आए हो। दूसरा प्रश्न, कौन सा गुह्य राज तुम बच्चे समझते हो जिसमें सभी वेद शास्त्रों का सार आ जाता है? उत्तर, ब्रह्मा सो विष्णु और विष्णु सो ब्रह्मा कैसे बनता, कैसे दोनों एक दो की नाभि से निकलते हैं, यह गुह्य राज तुम बच्चे ही समझते हो। यह सभी वेद शास्त्रों का सार है।
गीत, नयनहीन को राह दिखाओ। ओम शांति। मीठे मीठे अति प्यारे सिकीलधे बच्चे अर्थ तो समझते हैं। यूं तो बाप को सारी सृष्टि के बच्चे प्यारे जरूर हैं। बच्चे जानते हैं कि यह जो भी मनुष्य मात्र हैं वह परमपिता परमात्मा की संतान है, ईश्वरीय फैमिली है। फैमिली में सबसे जास्ती प्यार बाप से होता है, जिसने बच्चों को रचा है। बेहद का बाप कहते हैं, प्यारे मीठे मीठे सिकीलधे बच्चे, पाँच हजार वर्ष के बाद फिर से आकर मिले हो। कब मिले? इस संगम युग पर, जबकि बाप आकर सब बच्चों को अशांति से शांति में ले जाते हैं। शांति के लिए कितनी कॉन्फ्रेंस आदि करते हैं, आपस में मिलते हैं कि सृष्टि में मारामारी बंद हो जाए और आपस में शांति कैसे हो, नहीं तो आपस में लड़कर विनाश कर देंगे। विनाश से डरते हैं। यह भूल गए हैं कि बाप ही आकर के सुख धाम अर्थात आदि सनातन देवी देवता धर्म की फिर से स्थापना करते हैं, जो अब हो रही है। तुम सब बैठे हो बेहद के बाप से बेहद सुख का वर्षा लेने। तुम जानते हो बरोबर परमपिता परमात्मा आकर फिर आसुरी दुनिया का विनाश कराते हैं। विनाश तो जरूर होना चाहिए ना, क्योंकि इस समय सब दुखी हैं। यह बाप का ही कल्प कल्प का फर्ज है, जो भी दुखी हैं उन सब को सुखी बनाना। बाकी जो खुद ही दुखी पतित हैं वह फिर औरों को पावन सुखी कैसे बनाएंगे? सो भी सारी दुनिया की बात है। गाते भी हैं, सर्व का सदगति दाता एक है। हे परम पिता परमात्मा, आकर हम पतितों को पावन बनाओ। यह तो सब धर्म वाले जानते हैं कि भारत में गॉड गॉडेज का राज्य था। उस समय हम लोग नहीं थे। प्राचीन भारत की बहुत महिमा है। भगवान ने पहले पहले स्वर्ग रचा, उसका मालिक कौन था? भारत। स्वर्ग में सोने हीरे के महल थे। भारत बहुत साहूकार था। अब कलयुग के अंत में अनेकानेक धर्म हैं, बाकी एक देवता धर्म प्रायलोप है। कंगाल महान दुखी बन पड़े हैं। अब वह बाप कहते हैं, यह ब्रह्मा दादा तो ज्वाहरी था। यह नहीं कहते हैं, निराकार बाप कहते हैं इस शरीर द्वारा कि यह ब्रह्मा भी अपने जन्मों को नहीं जानते हैं। तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियां भी अपने जन्मों को नहीं जानते थे। मैं इनमें प्रवेश करता हूँ। यह भी ड्रामा में था। कैसे प्रवेश होते हैं यह सवाल नहीं है। बाप कहते हैं, मेरे को अपना शरीर नहीं है, मैं साधारण बूढ़े तन में आकर प्रवेश करता हूँ। आता भी हूँ भारत में।
यह अपने जन्मों को नहीं जानता, मैं आकर इनको समझाता हूँ। यह सब बना बनाया बेहद का बड़ा ड्रामा है। जो सेकंड पास होता है वह फिर रिपीट होगा। यह बेहद ड्रामा का राज बाप ही समझाते हैं। बाप कहते हैं, बच्चे जो कुछ तुम दान पुण्य आदि करते आए हो यह सब है भक्ति मार्ग। इनसे कुछ भी प्राप्ति नहीं है, क्योंकि भक्ति में अब कोई भी सार नहीं है। इतने यह सब चित्र आदि जो कुछ बनाए हैं, इनको गुड़ियों की पूजा कहा जाता है। चित्र बनाया, खिलाया पिलाया, डुबोया, यह सब बेसमझी हुई ना। यज्ञ जब रचते हैं तो मिट्टी का एक बड़ा शिवलिंग और छोटे-छोटे शालिग्राम बनाते हैं। यह किसकी पूजा करते हैं यह भी समझते नहीं हैं। बाप और बच्चों ने सर्विस की है तब उनकी पूजा होती है। शिव का लिंग बनाते हैं, तुम बच्चों के भी शालिग्राम बनाते हैं। तुम बच्चे अब बरोबर भारत को पवित्र बनाने की सर्विस कर रहे हो। तुम हो खुदाई खिदमतगार, तुम्हारी बाप से प्रीत है। बाप की श्रीमत पर चलते हो तब श्रीमद् भगवत गीता गाई हुई है। भगवान कोई शास्त्र नहीं पढ़ेगा। कोई भी धर्म स्थापक कब शास्त्र नहीं उठाते, वह आते हैं धर्म स्थापन करने। उनके पास जो नॉलेज है वही सुनाएंगे। ऐसे नहीं कि क्राइस्ट ने आकर बाइबल पढ़ा, नहीं, वह आया धर्म स्थापन करने। बाप आकर श्रीमत देते हैं। श्री अर्थात श्रेष्ठ मत, ऊंचे ते ऊंची मत है ही भगवान की। तुम बच्चे अब श्रीमत पर चलते हो। बाप कहते हैं बच्चे मुझे याद करो। बस अक्षर ही दो हैं, बड़े प्यार से कहते हैं बच्चे। तो वह है बाप और हम सब हैं ईश्वरीय फैमिली के मेंबर्स। यह बात किसकी बुद्धि में नहीं होगी, इनके बुद्धि में भी नहीं थी। अब बाप बैठ इन द्वारा समझाते हैं कि यह सब जो मनुष्य आत्माएं हैं, इन सब आत्माओं को मुझे पावन बनाए वापस ले जाना है। मैं ड्रामा अनुसार फिर से आया हूँ तुमको वापस ले जाने। यह बाबा आत्माओं से बात करते हैं, इनकी आत्मा भी सुनती है। बरोबर बाबा हमको नॉलेज दे रहे हैं। इनको अपना शरीर तो है नहीं, श्री कृष्ण का साधारण रूप नहीं कहेंगे, वह तो स्वर्ग का पहला प्रिंस था। फिर यह सब कह देते श्री कृष्ण भगवानुवाच, यह तो हो भी नहीं सकता।
कितना फर्क है, संगम पर श्री कृष्ण हो न सके। आर्टिफिशियल कृष्ण तो बहुत बनते हैं, बाकी प्रैक्टिकल सतयुग में होगा। कृष्ण के नाम से दूसरा थोड़े ही कोई हो सकता है। नाम तो बहुत अपने ऊपर रखवाते हैं। बाप कहते हैं, बच्चे इस अंतिम जन्म में पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया की स्थापना में मदद होगी। पवित्रता तो अच्छी ही है। बहुत बच्चियां मार खाती हैं, अबलाओं पर अत्याचार होते हैं। लिखते हैं, बाबा क्या करें, हमको इस बंधन से छुड़ाओ। नाटक में दिखाते हैं द्रौपदी को साड़ियां दी, यह कहानी बना दी है। बाबा कहते हैं, बच्चे अब पवित्र बनने से 21 जन्म तुम कभी निर्वस्त्र नहीं होंगे। वहाँ है ही राम राज्य। मुख्य विकार है अशुद्ध अहंकार, देह अभिमान, देह से मोह रहता है। वहाँ है आत्म अभिमानी। समझते हैं हम पुराना शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, उसको आत्म अभिमानी कहा जाता है। बाप कहते हैं तुम सब आत्मा हो, शिव बाबा को याद करते रहो, क्योंकि अब वापस जाना है। यह है आत्माओं की सच्ची सच्ची रूहानी यात्रा। सबको सुप्रीम बाप के पास जाना है। तीर्थ यात्रा पर जाते हैं तो रास्ते में राम राम कहते जाते हैं। बाप कहते हैं तुम बाप को याद करते चलो। अब सारी दुनिया तो राजयोग नहीं सीखेगी, कल्प पहले वाले ही यहाँ आएंगे। अभी कलम लगना है। जो देवी देवता धर्म का मीठा झाड़ था सो प्रायलोप हो गया है, बाकी टाल टालियां खड़ी हैं। बनेन ट्री का मिसाल। वैसे ही इस देवी देवता धर्म का जो फाउंडेशन है वो सड़ गया है, बाकी निशानियां रहे हैं, परंतु वह कौन है यह किसको पता नहीं है, न अपने धर्म का पता है, इसलिए हिंदू धर्म कह देते हैं। बाप कहते हैं तुम्हारा भारत कितना सिरताज था। धर्म के लिए ही कहा जाता है रिलीजन is might. अभी तो देवता धर्म है नहीं, फिर वह धर्म कैसे स्थापन हो? बाप है सर्वशक्तिमान, वर्षा उनसे मिलता है, ताकत भी उनसे मिलेगी। बाप है सृष्टि का बीज रूप, हम उनकी फैमिली हो गए। बाप सत है, चैतन्य है, ज्ञान का सागर है। सब कुछ आत्मा में है। आत्मा ही सुनती है, पढ़ती है। आत्मा में ही अच्छे बुरे संस्कार होते हैं। इस समय सबकी आत्मा तमोप्रधान हो गई है। सबसे जास्ती तमोप्रधान बुद्धि भारतवासी ही बने हैं। श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ आत्माएं भी भारत की ही थी।
वही हेवन के मालिक थे। यह नाटक बना हुआ है, सबको अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। आत्माएं सब एक जैसी हैं, उनमें कोई फर्क नहीं है। ऐसे नहीं हमारी आत्मा छोटी है बाबा बड़ा है, नहीं, आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती। आत्मा चौरासी जन्मों का पार्ट फिर से रिपीट करती है, उनकी कभी एंड नहीं होती। एक आत्मा कितनी सर्विस करती होगी, वह अविनाशी पार्ट कभी मिटने वाला नहीं है। क्या यह बातें विद्वान पंडित शास्त्रों की अथॉरिटी जानते हैं? इतनी छोटी आत्मा में कितना भारी पार्ट है। परमपिता परमात्मा भी ड्रामा के वश में है, पार्ट बजाने के लिए बंधा हुआ है, एक्यूरेट टाइम पर ही आएगा। उनको भी अपना पार्ट टाइम पर बजाना है, सबको सुखी बनाना है। ख्याल करो आत्मा क्या है। बाबा की आत्मा भी इतनी छोटी बिंदी मिसल है। इतनी छोटी चीज की पूजा तो कोई कर ना सके। भक्ति के लिए फिर बड़ा बनाते हैं जिसकी पूजा हो सके, जिसको शिव अथवा रुद्र भी कहते हैं। है बिंदी मिसल, तिलक देते हैं ना। यहाँ यह बड़ी समझने की बातें हैं, और तो कोई समझा न सके। यह बाप बैठ समझाते हैं, बहुत महीन बातें हैं। बाप समझाते हैं, बच्चे आत्मा देखो कितनी छोटी है, आत्मा के ऑर्गन्स देखो कितने बड़े हैं। इस समय सबकी आत्मा और शरीर दोनों ही पतित हैं। अब फिर पावन बनना है। तुम अव्यभिचारी बनो, एक से ही सुनो, एक को ही याद करो। ओहो बाबा, आप तो बड़ी कमाल करते हो, कैसा ज्ञान सुनाते हो, और किसकी ताकत नहीं जो यह नॉलेज दे सके। तुम्हारी चढ़ती कला अब ही होती है, जबकि बाप आकर पढ़ाते हैं। इस समय सभी मनुष्य मात्र पतित हैं, इसलिए बाप कहते हैं मैं सबका उद्धार करने के लिए आता हूँ, रात से दिन में जाने का रास्ता बताता हूँ। गाते भी हैं, नैनहीन को राह बताओ। गोया सभी कहते हैं हम नैनहीन हैं, हमको राह बताओ। कहाँ की राह? अपने घर की। यहाँ तो बहुत दुखी हैं बाबा, हम अंधों की लाठी तो आप ही हो। बाबा अक्षर से वर्षा याद आता है। प्रभु या ईश्वर कहने से वर्षे का नशा नहीं होता। तवमेव माता च पिता तवमेव, यह उनकी महिमा है। मनुष्य कह देते यह वेद तो अनादि है, परंतु पूछो कब से पढ़ते आए हो, क्या सतयुग से लेकर? वहाँ शास्त्र तो होते ही नहीं।
यह है भक्ति मार्ग के, कुछ भी जानते नहीं। बाप कहते हैं, अभी मैं आकर तुमको सबका सार समझाता हूँ ब्रह्मा द्वारा। ब्रह्मा बच्चा मेरा है या विष्णु की नाभि से निकला है? ब्रह्मा तो शिव का बच्चा हुआ, विष्णु का बच्चा तो नहीं है। हाँ, ब्रह्मा ही फिर विष्णु बनते हैं, फिर विष्णु चौरासी जन्म बाद ब्रह्मा बनते हैं। यह बहुत गुह्य राज है जो तुम बच्चे ही समझते हो। अभी ब्रह्मा मुख द्वारा तुम ब्राह्मण बच्चों का जन्म हुआ है, तो कितना नशा और खुशी तुम बच्चों को होनी चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट, संपूर्ण पावन बनने के लिए अव्यभिचारी बनना है। एक बाप से ही सुनना है, एक को ही याद करना है। दूसरा, खुदाई खिदमतगार बन भारत को पावन बनाने की सेवा करनी है। एक बाप से प्रीत बुद्धि रहना है। आज का वरदान, स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति को पार करने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति को पार करने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। बाबा ने कहा, जो बच्चे त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहते हैं वह अपनी स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति को ऐसे पार कर लेते हैं जैसे कि कुछ था ही नहीं। नॉलेजफुल त्रिकालदर्शी आत्माएं समय प्रमाण हर शक्ति को, हर पॉइंट को, हर गुण को ऑर्डर से चलाते हैं। ऐसे नहीं कि समय आने पर ऑर्डर करें सहन शक्ति को और कार्य पूरा हो जाए फिर सहन शक्ति आए। जिस समय जो शक्ति जिस विधि से चाहिए उस समय अपना कार्य करे, तब कहेंगे खजाने के मालिक मास्टर त्रिकालदर्शी। आज का स्लोगन, जो सदा खुश रहते हैं और सबको खुशी बांटते हैं वही सच्चे सेवाधारी हैं। जो सदा खुश रहते हैं और सबको खुशी बांटते हैं वही सच्चे सेवाधारी हैं।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।